कौन है हरीस सालवे सबसे महेंगे वकील में गिंती 68 साल की उम्र में की तीसरी साधी एक रूपए में लड़ा था कुलभूसर जादो का केस वो वकील जिसने पिता के पच्चिन्नों पर चला वकालत की एक नई लकीर खिची अमबानी महंद्रा टाटा के रह चुके हैं वकील इट एंड रेंड केस में सल्मान को जबानत दिलाई वोनफोल को 14,200 करोड के कतित टेक्स चोरी में जीत दिलाई अब वन नेशन वन इलक्सन कमेटी में बनाये गए सदस से जी हाँ देश के सबसे महगे वकील में सुमार और भारत के पूलो साली सीटर जनरल हडीस सालवे ने 68 साल की उम्र में तीसरी बार साधी की है इससे वो चर्चा में फिर से आ गये हैं केंद सरकार की नौ गठित वन नेशन वन इलक्सन कमेटी के सदस से बनाये जाने वाले सालवे ने एक रुपे की फीस लेकल कुल वुसर जादो मामले में अंतररास्टी कोट में भारत का पच्छ रखा था 48 साल के अपने कैरियर में वो कई बार कार्परोएट घरानों का पच्छ कोट में रख चुके हैं उनके गिंती भारत के सबसे महगे वकीलों में होती है इल्लीगली इंडिया.com के मुदाबिक 2015 में सालवे कोट में एक सुनुआई के दौरान 6-15 लाक रुपे लेते थे 22 जुलाई 1955 को मारास्टा में जनवे सालवे मूल रूप से नाकपूर के रहने वाले हैं उनके दादा पीके सालवे भी दिगज क्रेमिनल लायर रह चुके हैं उनके पिता यनकेपी सालवे कॉंग्रेस के नेता और केंदरी मंत्री भी रह चुके हैं साथ ही वो भारतिय किर्केट बोर्ट के अध्यच भी थे उनकी माता अम्रिती सालवे एक डॉक्टर थी हरी सालवे बच्पन से इंजीनियर बनना चाहते थी लेकिन कॉलिस तक आते आते उनका रुझान चार्टेट एकाउंटर यानी सीए की ओर बढ़ा किताब लीगल इगल्स में बताया गया है कि सीए की परिच्छा में वो दो बार फेल हुए बाद में जाने माने वकील नानी अरदेर सर के कहने पर उन्होंने कानून की पढ़ाई की वही वकालत के अलावा हरी सालवे को संगीत और पियानो बजाने का भी सौक था दिल्ली हाई कोर्ट की तरब से 1992 में सालवे सीनियर एडूकेट बना दिया गया उनको इसके बाद उन्होंने अमबानी महंद्रा और टाटा जैसे बड़े कार्प्रेट घरानों की कोर्ट में नुमाइंदगी भी की लेकिन सालवे को लगबग अजे तम माना गया जब उन्होंने वोड़ा फोन को 14,200 करोड की कथित टेक्स चोरी के केस को जीत दिलाई लगबग साल 2015 में हीट एंड रन केस मामले में सलमान खान को कोर्ट ने 5 साल की सजा सुनाई थी उन्हें कोर्ट में सीधे आर्थर रोड जेल ले जाने की तयारी की जा रही थी इसी बीच एक बदलाव करते हुए हरी सालवे ने कोर्ट में सलमान का पच्च रखा और उन्हें जवानत दिला दी कुल्भूसर जादो को अप्रेल 2017 में जासूसी और आतंकवाद के आरोपे पाकिस्तान के एक सेन्य आदालत में मौत की सजा सुनाई गई थी उसके बाद भारत ने कड़ी प्रतिकरिया वेक्ते करते हुए अंतर्रास्टी कोर्ट का रुक किया अंतर्रास्टी कोर्ट में करीब दो साल की लड़ाई के बाद इस मामले में आखिरकार सुनवाई की गई और इसी साल 18-21 फरवरी तक हुई थी जादो का केस हरी सालवे नहीं लड़ा था इसके लिए हरी सालवे ने भारत सरकार से सिर्फ एक रुपए की फिसली थी वैसे इस मामले पर आपकी क्या प्रितिकिरिया है अपने प्रितिकिरिया हमको जरूर बताएं और बने नहीं जेटी न्यूज के साथ लेकिन अगर ये ख़बर आप फेस्बूप पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूले और यूटूब पर देख रहे हैं तो क्योदार बने प्रूबर टार टेकिजूब पर देख वर्बबर णोटा हमको को